जीवन एक चर है। मनुष्य धरातल पर जन्म लेता है और समयानुसार अपना कार्य पूरा कर संसार को अलविदा कर चला जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी मनुष्य इस पर विचार नहीं करता और नहीं इस पर कोई अमल करता है। जिस समाज में हम जन्म लिए हैं, उस समाज में हमें कैसे रहना चाहिए? और एक लेखक, संगीतकार हमेशा इसके खोज में रहते हैं कि हमारे समाज के अंतर्गत क्या कमियाँ हैं, उसको हम अपने लेखन के माध्यम से, काव्य के माध्यम से, संगीत के माध्यम से, नाट्य के माध्यम से समाज को दर्पण के तरह दिखाएँ, उसका प्रतिबिंब जो है उसे दिखाई दे और समाज में सुधार आए। इसी के अंतर्गत मैं एक सॉन्ग के रूप में जो भोजपुरी भाषा के साथ साथ परिदृश्य जो होता है, उसको मैं सामाजिक परिदृश्य को दिखाने का कोशिश किया हूँ, जो निम्न प्रकार है। शीर्षक है दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगावे दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगावे दुलारी बेटी। माई के ज्ञान ज्योति जग जाहिर करे बेटी, चूल्हा चौका एक शाम जलावे दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगावे दुलारी बेटी। बी ए एम ए पढ़ल बेटी जूता पहने बैठे सेठी, सास ससुर पानी पिलावे दुलार बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगावे वे दुलारी बेटी। ससुरा के फोरन बेटी माई के सुनाई देती, बिना माचिस आग लगा वे दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगा वे दुलारी बेटी। घर फोड़ माई देती, घर आई खोजे बेटी, सास ससुर दूर गावे वे दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगा वे दुलारी बेटी। लोक लाज बेच देती, नैहर न ससुरार होती, माई बाप मिट्टी मिला वे दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगा वे दुलारी बेटी। माई के चढ़ावल बेटी ससुरा उजाड़ देती, नरक जीवन घुट घुट जिए दुलारी बेटी। माई के दुलारी बेटी ससुरा में करे खेती, घर घर अलख जगा वे दुलारी बेटी। तो ये हमारे संसार की रीति है और आज की सोच जो है युवा पीढ़ी के इसी तरह से हैं, जो आप लोगों के सामने मैं प्रस्तुत किया हूँ और इस पर विचार करने के लिए है, किसी के आहत करने के लिए नहीं, जिससे हमारे समाज में नई चेतना आए। जय हिंद, जय भारत।